तेंद्वे ने घर में घूसकर की नव बकरी का सिकार वन परिशेद लामता के अंतरगत ग्राम देवसर्रा में एक ग्रामीन के घर में गत रात्री में खूंकार वन प्रानी तेंद्वे ने घर में घूसकर नव बकरी का सिकार कर लिया जिसमें से एक बकरा को उठा ले गया है जिसकी जानकारी वनिभाग को दे दी गई है जानकरी अंसार देवसरा निवासी महेश चौधरी के घर में 14 मार्च की मद्रात्री में बकरी के कमरे में घर में घूस कर नव बकरी का सिकार कर लिया वहें महेश चौधरी ने जानकरी मता कि प्रतिदीन की तरह 14 मार्च को भी वह बकरी सभी घर में बांध कर सो गए थे जब सुबह देखा तो शबी बकरी मर चुपी थी जिसमें से एक घायल है और एक बकरा नहीं है जिससे लगता है कि एक बकरा को खूंकार तेंद्वा ने उठा ले गया है जिसके जानकारी वनिभाग लामता को दे दी गई है तेंद्वा के पंजे के निशान दिवार पर दिखाई दे रहे हैं जिससे अब ग्रामीन दासत में आ गए है महस चौदरी ने कहा कि हमारी मांग है कि हमें सभी बकरियों का वाजीब मुहाउजा मिलना चाहिए वहें ग्रामीनों ने बताया कि तेंद्वा की आमद आए दिन बढ़ रही है जहां लोग दासत के माहूल में जी रहे हैं तेंद्वा आए दिन रहवासे इलाकों में प्रवेश कर जाता है लोगों को कई दफा नजर भी आता है वहें वाजबाग भी तेंद्वा को दूर खदेडने में नाकामिया भी दिखाई दे रहा है तो यह पूरे जानवर खतम मिले तो अच्छा महस भी यह घटना किस ने किया यह जंगली जंगली सेर ने सर्थ आपने सेर को जाते भी देखे किया नहीं देखे कि यहां आजू-बाजू सेर घूमता रहता है निसान भी बिलेंगे अच्छा तो यह सेर ने पूरी घटना कर दी यह लगबग कितने घटने कितना बज़े की बात ही लगबग रातरी में 12 के बादी किया होगा सर अच्छा तो आपको यह कम मालूम हुआ यह सुबह मालूम ह अच्छा जब आप घर से सो करके उठकर करके निकालते समय सब्सक्राइब कितने कितने नंग बख्रा बख्रा बख्री को मारे सेरे शेयं सर और बख्री तीन थे सर तो एक को लेकर के भग्या सर यह निसान है दिवाल पे लगा हुआ है